France के राष्ट्रपति emmanuel macron ने ऐसा क्या कह दिया कि America के पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump को मिर्ची लग गई, वो आग बबूला हो गए। दरअसल emmanuel macron ने एक चेतावनी जारी की और वो ये थी कि यूरोप को यूरोप को अमेरिकी विदेश नीतियों पर निर्भर नहीं रहना है, अमेरिकी विदेश नीतियों की गुलामी नहीं करनी है। बस फिर क्या था, Donald Trump आग बबूला हो गए और वो बेहद गुस्से में आ गए। पिछले हफ्ते ही चीन की यात्रा पर थे emmanuel macron. उनकी तरफ से आधिकारिक बयान भी जारी किया गया कि हमें ऐसा कोई भी नहीं काम करना है जो हमारा जिस चीज से लेना देना नहीं हो। उनका सीधा इशारा चीन वर्सेस America की जो लड़ाई है ताइवान को लेकर इस मुद्दे पर थी और यही बात Macron की America के पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump को बुरी लग गई। America के पूर्व राष्ट्रपति ने Macron के बारे में कहा कि वो चीन की चाटुकारिता करते हैं, बीजिंग में जाकर चीन के साथ मुलाकात, शी जिनपिंग के साथ मुलाकात करते हैं और उनकी गुलामी कर रहे हैं और ये अच्छी बात नहीं है। इसके अलावा Donald Trump ने यह भी कहा कि जब तक वो राष्ट्रपति थे तब तक America का प्रभुत्व होता था, लेकिन America धीरे-धीरे अपनी ताकत खोता जा रहा है। जैसे ही वो राष्ट्रपति पद से हटे, America अपनी जो अप, अपना जो बल है, दुनिया में इतनी हलचल मची हुई है, अपनी ताकत America खोता जा रहा है। दरअसल Donald Trump मीडिया से मुखातिब हुए। गिरफ्तारी के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि वो मीडिया के सामने आए और उन्होंने इतनी बड़ी बातें कही। उन्होंने ये तक कहा कि America की नीतियां जो है वो लगातार पिस रही हैं, अगर वो राष्ट्रपति होते तो फिर America इस अंधेरे में नहीं डूब रहा होता। उन्होंने ये तक कहा, उनकी तरफ से रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से उम्मीदवारी की घोषणा भी की जा चुकी है अगले साल राष्ट्रपति चुनावों को लेकर, और साथ ही उनकी गिरफ्तारी के बाद Donald Trump कई तरह की कानूनी पेचीदगियों और चुनौतियों से इस वक्त गुजर रहे हैं। लेकिन Macron की एक चेतावनी Donald Trump को बहुत बुरी लगी और उन्होंने कहा कि फ्रांस चीन की गुलामी कर रहा है।